आजकल पूरा दिन बच्चों को मैनेज करना कितना मुश्किल हो रहा है ना, पता नहीं ये कब तक चलेगा। लॉकडाउन का ऑलमोस्ट 1 मंथ हो गया, फिर भी वायरस का कम होने का कोई नाम ही नहीं है। इस साल स्कूल स्टार्ट होगा कि नहीं ये भी नहीं पता। आपको भी ऐसा ही फीलिंग्स हो रहा है क्या? तो इस वीडियो को एंड तक देखिए। I am sure it will help to manage your kids. Oh, don't forget to subscribe the channel if you like the video.
Hi everyone, welcome back to Good Practice Better Life. आज के वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ मेरे बेटे की इन दिनों का daily routine सुबह से रात तक, ताकि आप लोगों को भी कुछ आइडिया मिले बच्चों को इस लॉकडाउन में कैसे हैप्पी और हेल्दी रखा जा सकता है।
गरम पानी, गरम पानी।
सुबह उठ के फ्रेश होके हम सब छत पे आ जाते हैं, थोड़ा वॉकिंग करते हैं, पौधों को पानी देते हैं और फिर नीचे आके मैं झाड़ू पोछा में लग जाती हूँ और तोजो पापा के साथ नहा धो के तैयार हो जाता है।
చేతులు వంగి బట్టి మాట్లాం তাই না?
फिर दूध पी के ये खिलौने के साथ अपने आप कुछ देर तक खेलता रहता है और हम लोग अपना योगा कर लेते हैं। बच्चों को सुबह उठ के ही अब ज़बरदस्ती पढ़ाने के लिए ना बिठाए, उसको थोड़ा सेल्फ प्ले के लिए छोड़ दे, तो दिन भर उन लोगों का मूड अच्छा रहता है। फिर मैं किचन पे आती हूँ ब्रेकफास्ट बनाने के लिए और ये मेरा हेल्पर आ जाता है पीछे पीछे कि कोई हेल्प चाहिए क्या।
7।
अब थोड़ा पढ़ाई होता है और इसको पढ़ाते पढ़ाते मैं अपना कपड़े फोल्ड कर लेती हूँ, नहीं तो बेडशीट चेंज कर लेती हूँ।
Hey, who is this? Eh? Eh? Sarah?
फिर मैं आ जाती हूँ लंच प्रिपरेशन के लिए और तोजो एंजॉय करता है अपना टीवी टाइम।
और इसे मैं शेकर के लिए इस्तेमाल करूंगा।
इसमें इतना मजा नहीं आएगा।
और कोई रास्ता नहीं।
और
शायद मुझे धीरे धीरे जूसेस पसंद आने लगे हैं। चलो अच्छी बात है।
कुकिंग करते करते मैं कभी कभी तोजो के साथ आके बैठती हूँ, साथ में पानी पीती हूँ ताकि उसको अकेलापन महसूस ना हो, क्योंकि उसको पापा का भी इस टाइम ऑफिस का काम रहता है। लंच के बाद होता है हम दोनों का मी टाइम। बेडरूम में आके एसी ऑन कर देते हैं और तोजो का मस्ती स्टार्ट हो जाता है। और स्टोरी सुनाते सुनाते मैं कोशिश करती हूँ उसको थोड़ा सुला दूँ, और अगर सो जाता है तो मैं अपना यूट्यूब का काम झटपट से कर लेती हूँ, पर अगर नहीं सोता है तो उसके साथ खेलना पड़ता है और मैं बीच बीच में कोई बुक पढ़ लेती हूँ, नहीं तो मौका देख के फेसबुक कर लेती हूँ।
কত পয়সা পেয়েছি।
फिर पापा बेटा मिलकर आईपैड पे गेम्स खेलता है और मैं जाती हूँ शाम की चाय, स्नैक्स, दूध बनाने और किचन का बाकी सारा काम करने के लिए। चाय पी के हम छत पे आ जाते हैं और हर दिन एक एक मैच होता है, कभी फुटबॉल, कभी क्रिकेट, कभी बैडमिंटन। शाम के टाइम कुछ भी activities कराती हूँ तोजो को, जैसे कि कलरिंग, क्राफ्ट, पजल, क्विज। फिर मैं डिनर बनाने आ जाती हूँ और तोजो पापा के साथ कुछ देर तक खेल के टीवी ऑन करता है।
ওই মা ওখানে মুখটা চলে গেছে।
और पहले माता कैकेयी के कक्ष में चली गई। उन्होंने मेरे लिए कुछ तो बना कर रखा होगा।
और रामायण देखते देखते हम लोग का डिनर हो जाता है। डिनर के बाद मैं बर्तन और किचन साफ करने जाती हूँ और तोजो पापा के साथ दूध पीता है, ब्रश करता है और इन लोगों का गपशप चलता है।
Okay.
Now it's bed time और आधा घंटा के मेहनत के बाद मेरा नन्हा शैतान सो जाता है।